यूँ तो देश की राजधानी दिल्ली में सालों से कई चोरी की वारदातों के मामले दिल्ली पुलिस अभी तक सुल्जा नहीं पाई है लेकिन हर बार अगर किसी सिलेबरिटी या नेता के घर चोरी होती है तो दिल्ली पुलिस सुपरमैन की तरह इस मामले को सुलजा लेती है इसके कई उदाहरन हैं एक और नया मामला सामने आया है दरसल दिल्ली पुलिस ने पंजाबी सिंगर मेका सिंग के घर हुई चोरी की बुथी को सुल्जा लिया है आपको ये बात सुनकर हैरानी होगी कि मेका के घर चोरी दिल्ली वाले घर नहीं बलकि मुंबई के ओसी वेरा वाले घर पर हुई थी दरसल आपको बता दें कि बीती 29 जुलाई को सिंगर मेका सिंग के मुंबई के ओशिवारा के घर में चोरी हो गई थी जिसमें चोर मेका सिंग के घर से लाखों के जेवर, कैश और इलेक्ट्रोनिक चीजें ले उड़े थे जिसके बाद मेका सिंग ने मुंबई के ओशिवारा थाने में FIR दर्च कराई जिसके बाद मुंबई पुलिस ने अपनी तफ्ती शुरू की कई CCTV खंगाले गए और जांक में पुलिस की शक की सुई मेका सिंग के कुछ एमपलोईस पर गई लेकिन ये साफ नहीं हो पा रहा था कि चोरी किस ने की लेकिन मेका सिंग का एडिटर अंकित जब दो दिन के बाद वापस इस्टूडियो नहीं पहुँचा तब मुंबई पुलिस का शक अंकित पर और गहरा पा गया दरसल 29 जुलाई को मुंबई के ओशिवारा थाने में पंजाबी सिंगर मीका सिंग ने अपने घर में चोरी होनी के फायार दर्श कराई थी जिसके बाद मुंबई पुलिस ने अपनी तफिश शुरू की और तमाम CCTV फुटेश खंगाले लेकिन शुरुवाती जाँच में ये साफ नहीं हो पा रहा था कि आकर ये चोरी की किसने है लेकिन जब अंकित वसन जो की मीका सिंग का साउंड एडिटर है वो वापस स्टूडियो नहीं पहुँचा तब पुलिस का शक्त अंकित वसन पर घहराया जिसके बाद पुलिस ने अंकित वसन को धूनने की शुरुवात की आपको बता दे कि अंकित दिल्ली से है तो मुंबई पुलिस ने सीधा दिल्ली पुलिस को सूचना दी और इस मामले में मदद मांगी जिसके बाद दिल्ली पुलिस की कीरती नगर थाने ने कई टीमों का गठन किया और टेकनिकल सर्विलांस की बिनाफ पर मेका सिंग के एडिटर अंकित वसन को विकासपुरी के इलाके से बरामत कर लिया आपको बता दें कि पुलिस ने अंकित के पास से 69 सो अमेरिकी डॉलर और 50 जार इंडियन करेंसी के अलावा साउंड सौफ्ट्वेर की सीडी भी विरामत की है पुलिस को पूछ साच में पता चला है कि अंकित पिछले 15 साल से मीका के साथ बतोर एडिटर काम कर रहा था अंकित पहले भी कई बार मीका के घर से कैश और कीमती सामान की चूरी कर चुका है लेकिन इस बार अंकित मीका के घर से मोटे सामान पर हाथ साफ कर दिया और यही वज़े है कि मीका की नजरों में आ गया पुलिस के मताबिक बारदात को अंजाम देने के बाद दो दिन तक अंकित मुंबई में छेपा रहा और उसके बाद 31 जुलाई को दिल्ली भागाया जहां उसे पुलिस ने विकासपुरी इलाके से धर्दबोचा बहराल दिल्ली पुलिस ने मीका सिंग के मुंबई वाले घर में हुई चोरी की गुथी तो सुलजा दी लेकिन ऐसे में सवाल ये है कि जहां एक तरफ आम आदमी के मामले सुलजने का नाम नहीं लेते तो वहीं दूसरी तरफ इन तमाम सेलिब्रिटीज और नेताओं से जुड़े मामले इतनी फुर्ते से आखरकार कैसे सुलज जाते हैं क्यानों मैं अनी चोरेशा के साथ दिवान चूमल होतरा तोटल नीम्स तिली